तो जो इलेक्ट्रोलाइट है यहाँ पर डिस्ट्रॉय हो जाता है। इलेक्ट्रोलाइट डिस्ट्रॉय होने की वजह से क्या होता है कि ये मिक्स होकर यहाँ पर बम्बार्डिंग हो जाती है। भारत में काफ़ी जगहों पर जो ई स्कूटर है उसमें आग लग रही है, तो उसके पीछे क्या कारण है? ई स्कूटर काम करता है lithium ion batteries पर, तो lithium ion batteries किस तरीके से काम करती है, इन सभी चीज़ों को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो वीडियो में भी कि कई जगहों पर जो ई स्कूटर है वो फायर कैच कर रहे हैं और जिसकी वजह से जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है नितिन गडकरी साहब, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन के ऑर्डर दिए हैं। आईएएस का कंप्लीट पैकेज प्रीलिम्स मेंस आपको देखने को मिलेगा MM अकेडमी ऐप पर। आपको जीएस पेपर 1 के
Art and culture, ancient history, medieval history, modern history, history after independence, geography, Indian society,
complete GS 1, complete GS 2
polity, governance, society, international relations, GS three, Indian economy, uh, environment, internal security, disaster management, science and technology, agriculture, GS four, ethics.
और उसी के साथ साथ बोनस कोर्सेज जो है India year book, answer writing course, personal guidance, mock test सभी आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कैसे आपको डाउनलोड करना है। जब आप डाउनलोड करोगे तो आपको साइन अप करना होगा। आप Demo लेक्चर जो है हर सेक्शन में जाकर पहले दो लेक्चर जो है एज अ Demo लेक्चर आप देख सकते हो। Then उसके बाद आप प्रोफाइल में जाओगे तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल जो है वो ऑप्शन नजर आएगा, उसमें आपको वेरियस प्लान दिखाई देंगे, 3 महीने के, 6 महीने के और 2 साल के कोर्स पर डिस्काउंट है। आपको प्लान परचेस करना है और कोर्सेज को एंजॉय करना है, तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। तो लास्ट 5 डेज में काफ़ी सारे, मतलब एटलीस्ट 4 इंसिडेंट जो है वो रिपोर्ट किए गए हैं जहां पर टू व्हीलर इलेक्ट्रिक व्हीकल जो यहाँ पर ओला बोलिए, ओकिनावा बोलिए, प्योर ईवी बोलिए, इनके द्वारा जो बनाए गए हैं उसमें आग लग रही है। अब ये इंसिडेंट्स ऐसे समय पर हो रहे हैं जब हम कोशिश कर रहे हैं कि जो ई स्कूटर है उसको बढ़ावा दिया जाए, उसके मार्केट को इंक्रीज़ किया जाए, क्योंकि पेट्रोल के दाम काफ़ी इंक्रीज़ हो रहे हैं, पोल्यूशन काफ़ी इंक्रीज़ हो रहा है। तो ऐसे समय पर जब हम एक अल्टरनेटिव के रूप में ई स्कूटर्स को देख रहे हैं तो ऐसे इंसिडेंट्स यहाँ पर जो कॉन्फिडेंस है कंज्यूमर्स का उसको कम कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर lithium ion batteries किस तरीके से काम करती है ये भी हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो आसान शब्दों में एनिमेशंस के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ पर lithium ion batteries अगर आप देखोगे तो ये यहाँ पर सेलफोन, स्मार्ट वॉचेस हर जगह पर इस्तेमाल होती है, काफ़ी इफिशियंट होती है, लाइट होती है। अगर हम बाकी इसके काउंटर पार्ट देखते हैं तो उसके कंपैरिजन में ये इसके बेनिफिट्स हैं। अब देखिए यहाँ पर अगर हम lithium ion batteries की बात करें तो ये लिथियम इसके ऊपर पूरा काम होता है। तो लिथियम अगर हम देखते हैं, उसका एक एटम देखते हैं, तो जैसे कि आप सभी को पता है कि एक एटम जो होता है उसके बीच में न्यूक्लियस, मतलब वहाँ पर प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन हमें देखने को मिलते हैं और उसके आजू-बाजू में जो सर्कल्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रॉन्स घूमते हैं।
है ना। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो पहले इसमें तो दो इलेक्ट्रॉन, मतलब ये पूरा सेटिस्फाइड हो चुका है। दूसरे इसमें अगर आप देखोगे तो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन हमें देखने को मिलता है, और एक इलेक्ट्रॉन मतलब क्या है, मतलब ये अनस्टेबल हमें देखने को मिल रहा है, अनस्टेबल। तो लिथियम जो है ये हाईली अनस्टेबल होता है और अपना जो इलेक्ट्रॉन है वो लूज करना चाहता है, वो खोना चाहता है कि भाई ये इलेक्ट्रॉन चला जाए, ये इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, ये इलेक्ट्रॉन चला गया तो दो इलेक्ट्रॉन के साथ मैं अच्छी अच्छी ज़िंदगी जो है स्टेबल रहकर बिता सकता हूँ। तो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो है इससे इसको पीछा छुड़ाना है और इसी का फायदा हमें यहाँ पर उठाना है। कैसे? तो जब यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी करंट मतलब क्या है, हम इलेक्ट्रॉन को मूव करेंगे। इलेक्ट्रॉन को मूव करने के लिए हमें इलेक्ट्रॉन को छुड़ाना पड़ेगा और सबसे आसानी से किसका इलेक्ट्रॉन हम छुड़ा सकते हैं, लिथियम का छुड़ा सकते हैं, क्योंकि एक ही है तो जल्दी से छोड़ देगा। तो जल्दी से छोड़ेगा, यही इलेक्ट्रॉन को हम मूव कराएंगे। जब इलेक्ट्रॉन को मूव कराएंगे अपने आप इलेक्ट्रिसिटी जो है वो मूव होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, बस इतना आपको समझना है, बाकी पीएचडी नहीं करनी इलेक्ट्रिसिटी में अगर आप साइंस बैकग्राउंड से नहीं हो। अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हो तो आपको ये जो चीज़ है वो अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस तरीके का होता है कि हमने यहाँ पर जो लिथियम है उसको इस तरीके से बाइंड कर लिया और बीच में हमने एक इलेक्ट्रोलाइट जो है वो रखा है और इस साइड हमने ग्राफाइट रखा है। अब ग्राफाइट अगर आप देखोगे तो इसका कोई मेजर काम नहीं है, ठीक है। अब इस साइड जो हमें लिथियम देखने को मिल रहे हैं, बस हमें करना क्या है, ये जो लिथियम है इनको हमें इस तरफ लेकर आना है और इस तरफ लेकर जाना है। आप बोलोगे ये क्या बात कर रहे हो सर, मतलब इस तरफ से इस तरफ लेकर जाना है, इस तरफ से इस तरफ लेकर जाना है, बिल्कुल बस यही करना है। और इसी के साथ हमें यहाँ पर जो करंट इलेक्ट्रिसिटी है उसको अटैच कर देना है, जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो मूव होना शुरू हो जाएगी। कैसे? तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिए इस वीडियो को। यहाँ पर बेसिकली आप देखोगे तो जो इलेक्ट्रॉन्स है ये इस जो हमें इलेक्ट्रोलाइट देखने को मिल रहा था उसमें से पास नहीं होते हैं। ध्यान से देखिए और एक बार कि यहाँ पर जो हमें इलेक्ट्रोलाइट बीच में देखने को मिल रहा है इसमें से सिर्फ लिथियम जो आयन है वो पास हो रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स है वो पास नहीं हो रहे हैं। अब ये कॉन्सेप्ट क्यों इंपॉर्टेंट है, अब देखिए ये पूरा स्ट्रक्चर अच्छी तरीके से समझिए। यहाँ पर हमें इलेक्ट्रोलाइट देखने को मिल रहा है, ये सेंटर में ये इलेक्ट्रोलाइट है, है ना, और उसी के साथ साथ यहाँ पर अभी इलेक्ट्रॉन जो है जो हमें देखने को मिल रहे हैं, अब ये नेगेटिवली चार्ज है। अब ये इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, जो पॉजिटिव टर्मिनल हमें देखने को, क्योंकि हमने एक battery अटैच कर दी है, अब battery का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उसकी तरफ ही इलेक्ट्रॉन जो है वो अटैच हो जाएंगे, है ना, पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट होते हैं। तो यहाँ पर नेगेटिव जो है इलेक्ट्रॉन ये यहाँ पर इससे निकल कर जो पॉजिटिव टर्मिनल है battery का उसको अटैच हो जाएंगे। एंड जब ये अटैच हो जाएंगे तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट में से पास हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते हैं। इसीलिए जो इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ से मूव होना शुरू होंगे और यहाँ से मूव होकर आ जाएंगे इस तरफ। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो हमें लिथियम देखने को मिल रहा है ये तो आसानी से इलेक्ट्रोलाइट में से पास हो सकता है, तो ये इलेक्ट्रॉन जो है लिथियम जो है ये यहाँ से पास होकर इस तरफ आ जाएगा। तो इस तरीके से क्या होगा, हमारी battery जो है वो चार्ज हो जाएगी, मतलब कि हमारी battery चार्ज हो चुकी है। Then उसके बाद ये battery को हटाकर अगर हम यहाँ पर कोई भी चीज़ लगा दे जिसकी हमें इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि यहाँ पर बल्ब लगा दे या कुछ भी लगा दे, तो यहाँ से क्या होगा, जो इस तरफ लिथियम आए हैं वो यहाँ पर सोचेंगे कि नहीं यार मेरे को नॉर्मल अपनी पोजीशन में जाना है, जहाँ पर मैं था, जहाँ पर मेरा घर है उसी में वापस जाना है। तो यहाँ से ही वापस जाने की कोशिश करेंगे। इलेक्ट्रॉन जो इस तरफ आया है फिर से इस तरफ से मूव होना जो है वो शुरू हो जाएंगे और इस तरीके से हमें यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जो है जनरेट होती हुई देखने को मिलेगी। कैसे, ये कैसे होगा, यही चीज़ यहाँ पर आप वीडियो के जरिए जो है समझ सकते हो जो मैंने आपको यहाँ पर बताया है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो इलेक्ट्रॉन्स है वो मूव हो रहे हैं, ऊपर से क्यों हो रहे हैं अभी मैंने आपको बताया, इस तरफ आ गए। अब यहाँ पर जो लिथियम है वो तो इलेक्ट्रोलाइट में से पास हो सकते हैं, तो ये इलेक्ट्रोलाइट जो है उसमें से यहाँ पर पास होकर इस तरफ आ जाएंगे। इस तरीके से हमारा पहला जो मोटो है ये कंप्लीट हो गया, किसका, तो battery चार्ज करने का। अब यहाँ पर battery जो है वो चार्ज हो चुकी है। अब जब battery चार्ज हो चुकी तो ये जो स्टेट है ये यहाँ पर ऐसी है कि भाई मुझे वापस अपने घर पर जाना है। समझ लीजिए कि एक जो अपना ये होता है पहाड़ होता है, तो पहाड़ पे एक बॉल जो है उसको ऊपर ले जाकर खड़ा कर दिया गया है। इस तरीके की स्टेट जो है ये हमें देखने को मिल रही है। अब इससे अगर हम battery निकालकर यहाँ पर बल्ब लगा दें तो क्या होगा, वापिस से रिवर्स एक्शन जो है वो शुरू हो जाएगी। इलेक्ट्रॉन्स जो हमें देखने को मिल रहे हैं ये वापस उल्टे डायरेक्शन में जाना शुरू हो जाएंगे एंड जो लाइट है वो जलेगी, मतलब जो बॉल है अब फिर से यहाँ पर रिलीज हो रहा है, अपनी जगह पर जा रहा है और इस तरीके से यहाँ पर रिवर्स पोजीशन आ जाएगी, battery खत्म हो जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी जो है जनरेट हो जाएगी। इस तरीके से हमारा जो एजेंडा है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर lithium ion battery जो है वो काम करते हैं। अब जो यहाँ पर ई स्कूटर है उसमें जो यहाँ पर आग लग रही है तो उसके पीछे क्या कारण है? देखिए क्या होता है, जब टेम्परेचर हाई होता है तो जो इलेक्ट्रोलाइट है यहाँ पर डिस्ट्रॉय हो जाता है। इलेक्ट्रोलाइट डिस्ट्रॉय होने की वजह से क्या होता है कि ये मिक्स होकर यहाँ पर बम्बार्डिंग हो जाती है, आग लग जाती है, विस्फोट हो जाता है, शॉर्ट सर्किट हो जाता है और उसकी वजह से हमें आग लगती हुई देखने को मिलती है। तो ये कारण है कि ई स्कूटर जो है हमें जो मोस्टली देखने को मिल रहा है हाई टेम्परेचर्स की वजह से उसमें आग जो है वो लग रही है। हालांकि पूरी तरीके से यहाँ पर जो ऑथराइज्ड जो रीज़न है वो नहीं बताया गया है अब तक, लेकिन फिर भी जिस तरीके से पता चल रहा है उसके पीछे यही कारण जो है वो देखने को मिल रहा है। अब कुछ बेनिफिट्स अगर हम देखते हैं lithium ion batteries के, तो जो यहाँ पर lithium ion batteries है वो ज़्यादा सूटेबल है and smartphone, light weight, high energy है, डेंसिटी काफ़ी अच्छी एबिलिटी है उसकी अच्छी तरीके से चार्ज होने की। और जैसा मैंने आपको कहा कि जो लास्ट वाला उसका सर्कल है उसमें हमें एक ही इलेक्ट्रॉन देखने को मिलता है, तो उसको निकालना काफ़ी आसान है। उसी के साथ साथ यहाँ पर one of the biggest benefit अगर हम देखते हैं lithium ion batteries के, तो हाई एनर्जी डेंसिटी उसकी हमें देखने को मिलती है। तो ये पोटेंशियल रीजन है battery के अनडूइंग के पीछे, है ना। तो मतलब जल्दी से ये अनडू जो है वो हो जाती है, जो हमने यहाँ पर चार्ज किए तो जल्दी से यहाँ पर अनडू जो है हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। Then उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो प्रिलिमिनरी ऑब्जर्वेशन है उसके जरिए जो बताया गया है सोर्सेज के जरिए कि वह फायर क्यों लग रही है, आग क्यों लग रही है, तो यही है कि यहाँ पर जो फायर है स्कूटर में ये शॉर्ट सर्किट की वजह से हो रहा है। शॉर्ट सर्किट क्यों होता है, जैसे मैंने आपको बताया हाई टेम्परेचर होता है जिसकी वजह से इलेक्ट्रोलाइट जो है वो यहाँ पर चला जाता है और उसकी वजह से शॉर्ट सर्किट की वजह से आग जो है, विस्फोट जो है वो हमें देखने को मिलता है।
तो अब यहाँ पर जो लोग हैं उनके अंदर एक नेगेटिव परसेप्शन काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, जो कंज्यूमर्स हैं उनके लिए नेगेटिव परसेप्शन काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है और इसकी वजह से यहाँ पर जो हम एक अल्टरनेटिव मार्केट ढूंढ रहे हैं जो कि फ्यूल पर बेस्ड ना हो, जिससे कि पोल्यूशन कम हो, सब कुछ हमारा एनवायरनमेंट सस्टेनेबल रहे, उसके लिए lithium ion battery जो है सबसे बेस्ट अल्टरनेटिव माना जा रहा था। लेकिन अब यहाँ पर कंज्यूमर के तरफ नेगेटिव परसेप्शन जाने की वजह से मार्केट जो है हैम्पर हो सकता है। अब आप बोलोगे ऐसा थोड़ी है, यहाँ पर इतना कैसे हैम्पर हो जाएगा? तो इसका जीता जाता एग्जाम्पल केस स्टडी हमें देखने को मिलती है टाटा नैनो की। टाटा नैनो इतने सस्ते में मिल रही थी और उसमें काफ़ी नेगेटिव उसकी मार्केटिंग हो गई, क्योंकि टाटा नैनो जो है कई जगहों पर फायर कैच कर ली, मतलब वहाँ पर आग लग गई। आग लगने की वजह से क्या हुआ, लोगों के अंदर डर बैठने लगा और लोगों ने टाटा नैनो जो है परचेस करना बंद कर दिया, जिसकी वजह से टाटा नैनो जो उसको बंद करना पड़ा। तो ये एक चीज़ जो है हमें देखने को मिलती है, जब भी कोई नेगेटिव परसेप्शन जाता है कंज्यूमर्स की तरफ तो जो मार्केट है वो हैम्पर ज़रूर होता है। और ऐसे समय पर जहाँ पर हम जो समझ लीजिए चार्जिंग सॉकेट्स बना रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं, ईवी व्हीकल्स को गवर्नमेंट की तरफ से प्रमोट किया जा रहा है, तो ऐसे सिनारियो में ये जो चीज़ें हैं सामने निकल कर आना ये थोड़ी डेंजरस साबित हो सकती है। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको कंप्लीट वीडियो समझ में आ गया होगा और आपकी क्या राय है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर वीडियो पसंद आता है तो शेयर ज़रूर कीजिए, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोज़ बनाने के लिए। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।